ऐसी फाइट जहाँ दिमाग की गुल हो जाए लाइट, काम करना छोड़ दे टिप्स ट्रिक्स वाली साइट। ऐसी जगह फिर KîLL Chor अपना दिमाग घुमाता है, गन कोई भी हो हाथ में अगर सोच ली पेटिया चमकाने की तो भाई फिर डिनर करके ही जाता है।
अरे भाई KîLL Chor कदी धुम्मा ठा दे धुम्मा। Conqueror lobby में आज कोई भी बचकर जाना नहीं चाहिए भाई, सबकी माइनस लगवा दो।
नफरत न करके दूर दिल ते साथ निभाइयो। एक बात बोलूं तो कैसे हो मेरे BGMI वाले भाइयों, आज मेरे साथ बहुत ही गलत हुआ भाई। मैं जैसे ही यहाँ आया आते ही टपक गया, जबकि मुझे यहाँ सरवाइव करना होता है।
इधर क्यों आया यार?
अगर यहाँ पर आते ही मर जाए ना भाई, और अगर हम कहीं और जंप करें वहां पर पहले से ही बंदे हो तो जो माइनस लगती है ना भाई, ये समझो अगर आप टॉप 200 पे हो ना, आप सीधा टॉप 400 या 500 पे पहुंच जाओगे।
और
बहुत ही तगड़े वाली माइनस लगती है भाई, मतलब कि 200-300 पॉइंट पीछे फेंक देती है ये माइनस। अब मैं वहां पर टपक तो गया था, मुझे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना था। सबसे पहले तो मैं वेट करता हूँ सर्कल का कि सर्कल कहाँ बनेगा, फिर मैं डिसीजन लेता हूँ प्री मॉस्क में जाने का। और आज जो फाइट होने वाली है ना भाई, वो देख करना सच में बिल्कुल ऐसे रोंगटे खड़े हो जाएंगे भाई। क्या ही खतरनाक फाइट हुई है यार इस Conqueror lobby में। अभी तो हम आ गए थे प्री मॉस्क में भाई, बंदे बहुत ज्यादा बचे थे। अभी मेरा माइनस लगवाने का कोई भी मूड नहीं था, क्योंकि फिर ये ढाई तीन घंटे में रिकवर होता है भाई। अभी जो है सामने एक बंदा और जंप कर गया था, कुछ बंदों को और यही जगह पसंद आ गई थी भाई हमारी तरह। अब यहाँ पर एक बंदे को तो टपका देता हूं, पर यहाँ पर बस यही नहीं आते। अभी यहाँ बहुत बंदे आने वाले हैं और एक टीम तो ऐसी आने वाली है जो भाई आज तक हमने Conqueror lobby में ऐसी टीम देखी ही नहीं भाई। क्या ही स्मोक किया यार उन्होंने, सच में मजा आ गया उनसे फाइट लेने में। अभी यहाँ पर पहले से ही फाइट चल रही थी
दिख नहीं रहा, पेड़ है मेरा।
और भाई ये दो चुन्नू मुन्नू और आ गए हमारा सर दर्द बढ़ाने के लिए। अब लेफ्ट में ही बंदे थे, राइट में ही बंदे थे, यहां से निकलना ही नहीं था। सबसे पहले तो मैं कर देता हूँ इस बग्गी का पंचर, जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर आप कॉन्कर RANK PUSH कर रहे हो तो। सामने वाले की गाड़ी की बैंड बजा दो भाई, अच्छा रहेगा। नहीं तो अगर आप नोक हुए तो आपकी बजा सकता है भैया आकर। इस लॉबी में हमेशा यही सोच के खेलो कि सामने वाले बिल्कुल प्रो है या फिर उसकी टीम में एक हैकर है, क्योंकि होता है वही यहाँ पर। जरूरी नहीं है कि हैकर बीच में ही घूमेंगे भाई, हैकर जो है साइड में भी बैठ जाते हैं कहीं जाकर ये सोच के कि, कि जिसकी वो RANK PUSH करवा रहे हैं कहीं उसकी माइनस ना लग जाए। और अब ये देखो भाई इन बंदों को क्या ही चुल मची भाई हमें टपकाने की, जबकि अभी ये बिल्कुल सेफ थे, अभी ये RANK PUSH कर सकते थे अपनी और भी सरवाइव कर सकते थे और इनकी और भी ज्यादा प्लस लग सकती थी भाई, लेकिन अब ये माइनस लगवा के जाने वाले हैं।
अब एक बार तो इन बंदों ने बिल्कुल डरा ही दिया था भाई। स्मोक देख रहे हो यार भाई, कितने स्मोक फेंक दिए होंगे भाई, कैसे गली बना दी भाई वहां से यहां तक भाई, सच में खतरनाक बंदे थे। और ऐसे ऐसे बंदे भी भाई किनारों पर ही घूमते मिलेंगे आपको सर्कल में, क्योंकि अगर कोई भी यहाँ हीरो बनता है Conqueror lobby में तो बीच में भैया हैकर के हाथों पीटता है और उसकी माइनस जो लगती है वो तगड़ी लगती है, तो भी तो वैसे भी छह घंटे ही खेल सकते हैं।
जल्दी
तो इसलिए भाई हमेशा बीच वाली जो फाइट होती है ना, या तो स्टार्टिंग में निकाल लो, नहीं तो बीच वाली तो बिल्कुल होल्ड करके खेल लो।
जोन में जल्दी आ जा।
जितना ज्यादा सर्वाइव करोगे उतनी अच्छी प्लस लगेगी और आपकी रैंक एकदम से बढ़ती चली जाएगी। तो फिलहाल तो हम यहाँ पर सर्वाइव कर रहे थे, एक बंदे को तो हमने मार दिया था भाई स्मोक के अंदर ही मार्क की हेल्प से, एक बंदा बचा था, लेकिन फिलहाल यहाँ पर हमारा जोन ने साथ नहीं दिया था, इसलिए हम अपनी गाड़ी उठाकर आ जाते हैं भाई।
बाहर निकल रहा बंदा।
बेशक से एक बंदा बचाओ, जब आपको ये लगे कि आपकी माइनस लग सकती है तो एक बंदे पे भी पुश मत करो अगर ज्यादा जरूरी ना हो, क्योंकि क्या पता आपका एक टीममेट बच जाए लेकिन वो एक टीममेट को पूरा ले जाए, तो यार भाई फिर तो बस भाई जो माइनस लगते हैं ना मुझे ही पता है।
हाँ देखता है जोन आ गया।
एक बार भाई ढाई सौ पे से सीधा चार सौ पे पहुंच गया था, तो इसलिए ऐसी ऐसी हरकतें तो बिल्कुल भी नहीं करनी। अभी जो है मेरे पास लूट भी ज्यादा नहीं थी, लेकिन इस zone में भाई लूट
This way to the place
इधर इधर।
देखो मायने रखती है, लेकिन अगर आप अच्छे से खेल लेते हो तो लूट भी आपको मिल ही जाएगी, जैसे अभी हमें मिलने वाली थी।
इसके अंदर नीचे आ
अभी तो लग रहा था कि भाई हमारे पास कुछ नहीं है, लेवल वन का हेलमेट, लूट नहीं है अच्छी सी, हम क्या ही कर लेंगे यहाँ पर। लेकिन देखते जाओ भाई आज तुम्हारे भाई का दिमाग यहाँ पर क्या ही चला और क्या फाइट ली है। अब देखो भाई बिल्कुल आराम से मजा आ जाएगा।
भाग गया भाग वाला अंदर आ रहे हैं।
Marked a location.
हम्म इधर है इधर इधर इधर।
ओए बंदे हैं यहाँ।
चारों तरफ से हम घिर चुके थे, लूट अच्छी नहीं थी और यहाँ पर कोई भी नेड फेंक सकता था।
गाड़ी आ रही
ओए बंदे हैं यहाँ।
सर्कल बिल्कुल छोटा सा बचा था और बंदे इतने सारे बचे थे भाई, बस क्या ही बोले।
नेट नहीं आएगा यार। जोन बन गया।
आपको Conqueror lobby की एक सच्चाई बताता हूँ भाई, अगर लास्ट वाला सर्कल
Marked a location.
इधर आ रहा
आप पर मेहरबान हुआ ना तो आपके डिनर के चांस वैसे ही बढ़ जाते हैं। और आज जो है सर्कल हमारे पर ही बन रहा था, तो यार आज तो किस्मत अच्छी थी भाई हमारी।
तेरह बंदे बचे हैं। इनका नेट तो नहीं आएगा इतनी दूर तक। हम्म। यार ये वहाँ क्यों जा रहा है?
अब एक बंदे को तो मैंने डैमेज दे दिया था लेकिन मैं किल नहीं कर पाया।
अंदर
महंगे बंदे थे ये भी। कूप थी कूप इनके पास।
अभी जो नया स्टॉक आया था भाई चुन्नू मुन्नू वाला, हमारे हाथ तो प्रसाद लेने के लिए भाई इन्होंने हमारा भला कर दिया था और इसने दे दी थी हमें लूट।
भाई केक मत लो।
सबसे पहले तो हम यहाँ पर स्मोक फेंकते हैं। सर्कल छोटा था, अगर हम चाहते तो अंदर रहकर भी सर्वाइव कर सकते थे थोड़ा और, लेकिन लूट की हमें बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली थी अभी।
एमओ है अट्ठाईस। मन मत लगाना यहाँ पे, ठीक है?
भाई मिनी से मैं क्या ही कर लूँ, और एक ऊजी भाई कभी भी रिलोड आ जाती है।
अरे इतनी जल्दी हो गए हो।
तो इनके पास बहुत अच्छी लूट थी जो कि मुझे मिल चुकी थी। सर्कल देखो भाई कितना छोटा सा बचा हुआ है। अभी एक बंदा सामने से भाग रहा था बेचारा, इसको कोई ऑटो वाला ही नहीं मिला ना इसने कैब की, बेचारा पैदल भाग रहा था तो इसको तो टपका दिया। और सर्कल देखो भाई फिर से हमारे ऊपर भाई, आज बोटनी ने लगता है व्रत रखा था हमारे लिए, इसलिए सर्कल भी साथ दे रहा था।
सेफ़ रहना। मेरे मेरे को शॉटगन की एमओ चाहिए, वो नहीं उठा पा रहा। स्मोक देख लो, दिख जाए।
अभी इस वाले सर्कल में जो सबसे ज्यादा जरूरी होता है वो होता है बस थ्रोएबल्स। भाई कोई भी थ्रोएबल हो उठा लो, जितने भी हो उठा लो, बेशक से दस समूह को भैया उठा लो, काम आएंगे। बंदे इतने कम बचे हैं इनके लिए तो भैया पचास साठ एमओ भी बहुत होती है, और कौन सा आप सभी को मार दोगे। तो दोनों गन में एमओ ठीक ठाक ही रखो, लेकिन थ्रोएबल्स बहुत ज्यादा रखने पड़ेंगे।
अच्छा पीछे से पड़ रही है।
अब पीछे की तरफ भी बंदे आ गए थे, लेकिन मैंने वहां पर स्मोक कर दिया था। पहले तो इन सामने वालों को लेना पड़ेगा भाई।
बहुत टाइम इसलिए आप गलत ही नहीं फिर तो भाई आपको अंदर आना पड़ेगा मेरे हिसाब से, पीछे बंदे हैं।
अब यूं ही बोल रहा था कि अंदर आना पड़ेगा, लेकिन नहीं भाई, इस वाले सर्कल में ये वाली गलती तो करनी ही नहीं कि हम अंदर बैठे हो, क्योंकि बंदे पहले से ही यही सोच रहे होंगे कि बंदे इसके अंदर है और किसी ने सुतली बम फेंक देना तो हम गए। अब सुतली बम कैसे फेंकते, चलो तो मैं दिखाता हूँ। ओम भट स्वाहा, नेड से बंदे का खोपड़ा फट जाए और निकल जाए हरा धुआं।
बहुत सही।
भाई दो टपक गए और एक बंदा ये पीछे लेटा था।
दो बंदे बचे आराम से।
तो जब मैं यहाँ पर आया मेरा एक दो ही किल था, तो कोई नहीं भाई अब निकालते हैं। और लो भाई उठा दिया धुआं, आ गया मजा, पड़ गई मन को शांति। ये बंदे आए थे यहाँ करने क्रांति, हम ले गए डिनर। मजा आया हो तो भैया लाइक ठोक दो भाई। क्या ही खतरनाक चिकन डिनर था यार, वो भी conqueror lobby में। सही में मजा आ जाता है यार ऐसी फाइट लेने के बाद, बस हैकर ना आए ना तो यार फिर तो बल्ले बल्ले है भाई। कॉन्कर में जो फाइट लेने में मजा आता है ना वो नेक्स्ट ही लेवल है। तो अगर आपको आज की इस gameplay वीडियो में मजा आया हो तो अपने हाथों को मत रोको, लाइक और सब्सक्राइब के बटन को ठोको।